क्या आप तस्वीर को ध्यान से देख सकते हैं और अनुमान लगा सकते हैं कि क्या यह दुर्घटना है या हत्या? दुर्घटना या हत्या? लड़का विकलांग है, इसलिए उसके लिए कार चलाना मुश्किल होगा। साथ ही उनकी बाईं जेब में ताबी है, लेकिन उनका बायां हाथ फ्रैक्चर हो गया है। वह अपनी बाईं जेब में ताबी नहीं डाल पाएगा। यह एक हत्या है। पुलिस को जानकारी मिली कि एक अपराधी हवाई अड्डे से भागने वाला। detective mehul अपने दोस्त के साथ हवाई अड्डे पर पहुंचता है। आगे की जांच पर यह पता चलता है कि अपराधी एक नकली पासपोर्ट ले जा रहा है। पुलिस ने दो संदिग्धों की पहचान की। इन दोनों के पासपोर्ट को देखते हुए क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि फर्जी पासपोर्ट कौन ले जा रहा है? ए या फिर बी? अगर आप ए के पासपोर्ट की तारीख देखेंगे तो यह इकतीस अप्रैल है। यह एक नकली पासपोर्ट है। टॉम एक कार चलाने के लिए तरस रहा था, इसलिए उसने एक चोरी करने का फैसला किया। वह एक कार स्टोर के सामने गया और पार्किंग में तीन कारें पाई। अगर टॉम को इन तीन कारों में से एक को चुरानी थी तो उसे कौन सा कार चुनना चाहिए? एक, दो या फिर तीन? कार एक में इसके ऊपर कैमरा है और कार दो में एक ड्राइवर है जो अंदर बैठा है। टॉम उन्हें चुरा नहीं सकता है, इसलिए उसे कार तीन चुननी चाहिए। एक बहुत मशहूर ज्वेलरी शॉप में डकैती हुई। चोर ने अपने चेहरे पर एक मुखौटा पहना था। सीसीटीवी फुटेज में उसका चेहरा नहीं देखा जा सकता था। चोरी के तीन संदिग्धों की पहचान की गई। इन तीन संदिग्धों को देखते हुए क्या आप चोर की पहचान कर सकते हैं? चोर कौन है, एक, दो या फिर तीन? चोर की कलाई पर तारे का निशान था। दूसरे आदमी के हाथ पर भी वही निशान है। वह चोर है। कुछ मेहमान मेहुल के घर पर आए। मेहुल ने उनके लिए चाय बनाने का फैसला किया। क्या आप इन तीन केटल्स को देख सकते हैं और तय कर सकते हैं कि कौन सी केतली चाय की अधिकतम मात्रा को पकड़ सकती है? ए, बी या फिर सी? केटल ए का टोंटी कम ऊंचाई पर है और केटल सी में एक छोटा सा टोंटी है, तो केटल बी अधिक चाय पकड़ सकती है।